नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू उपाई में आपका तह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, जोडों के दर्द में लाबकारी है काला नमक के बारे में, इस वीडियो को लास्ट तक देखें, लेकिन इससे पहले मैं आपक अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू उपाई तुरंत सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मटव जानकारी वाले वीडियो रोज लेकर आते रहते हैं. काला नमक स्वाद में लाजवाब तो है ही और शधिय गुनों की भी खान है. काले नमक में असी तरह के खनिच पदार्थ पाए जाते हैं, जो शरीर को स्वस्थ रखने में काफी कारग हैं. आप इसे रोज की खुराक में शामिल कर सकते हैं. सुबह खाली प खरपूर नमक प्राकृतिक रूप से पाए जाने के कारण इसमें तत्वों और खनिच पदार्थों की प्रचुरता होती है. इसमें सोडियम, क्लोराइड, सल्फा, आयरन, हाइडरोजन जैसे तत्वों के साथ साथ हस्सी प्रकार के खनिच पदार्थ पाए जाते हैं, जो ह आजमे को ठीक रखने में काला नमक काफी मदगार है. एक गिलास गर्म पानी में एक चुटकी काला नमक डाल कर थोड़ी देर के लिए छोड़ दें. हलका गुंगुना हो जाने पर इसे पी लें. प, टकी तमाम बीमारियों के लिए यह रामबान है. सर्दी खांसी में कारगर सर्दी, खांसी और अस्थमा के इलाज में काला नमक काफी कारगर है. इसे आप गुंगुने पानी, उबले अंडे में डाल कर सेवन कर सकते हैं. काले नमक से बने गर्म पानी की भाप से कफ, पलगम और खांसी दूर करने में काफी सहायता मिलती है. बालों की रूसी दूर क का मिश्रन बालों पर लगाने से रूसी शीक्र ही गायब हो जाती है. जोडों के दर्द को ठीक करे 40 साल की उमपार होते ही जोडों में दर्द होना आजकल एक सामान्य बात बन गई है. कई लोगों को तो जोडों में दर्द 30 की आयूपार करते ही शुरू हो जाता है. कर्म अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अपको ये जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।